भारत में कुछ समय से किसानों का मुद्दा दो वजह से सेंट्रल फोल्ड पे आया। एक तो इसलिए कि modi सरकार किसानों के बारे में पिछले छः साल से चिंतित है, और दूसरी ये कि कुछ महीनों से, चंद महीनों से एक ग्रुप बन चुकी है उत्तर भारत में, खासकर पंजाब हरियाणा के कुछ किसान जो कि एजिटेशन पर है। लेकिन इन सब के बीच जो बड़ी खबर है, जो छुपी हुई खबर है, या यूँ कहें जो बहुत बड़ी खबर है कि Madhya Pradesh जो ट्रेडिशनली फूड बाउल की के लिए नहीं जाना जाता था, कुछ सालों से बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस किया। शिवराज सरकार ने इस पे बहुत ज़्यादा काम किया, चेक डैम्स बनाए, वाटर हार्वेस्टिंग का सारे संयंत्र लगाए, स्प्रिंकलर्स के थ्रू हार्वेस्टिंग के लिए, स्प्रिंकलर्स थ्रू के थ्रू कल्टीवेशन के लिए उस पर काम हुआ। हमारे साथ Rodmal Nagar जी हैं, आप Madhya Pradesh से आते हैं, सांसद साहब। ये बताएँ कि पंजाब और हरियाणा फूड बाउल के लिए जाना जाता है और कई दशक से जाना जाता है। अब वहाँ की ज़मीन उपजाऊ थोड़ी कम हो रही है, फर्टिलाइज़र का ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, पानी तो है लेकिन वो उतना आउटपुट नहीं मिल पा रहा है। modi सरकार ने ऑर्गेनिक फार्मिंग पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया और बहुत सारे किसानों के लिए हितकारी प्रोग्राम्स लाए, जिसके कई वजह हैं, आप भी उसके साक्ष्य बने रहे। पिछले छः साल से बहुत सारा काम हुआ। आपके गृह राज्य Madhya Pradesh में भी शिवराज सिंह जी बहुत सारी बात किसानों के लिए काम किया। इलेक्शन में भी, जो पिछले इलेक्शन में भी किसान ही सेंट्रल मुद्दा था। फिर congress की सरकार आई, थोड़ा सा रास्ता शायद आप कहेंगे कि वो भटका, congress कहेगी कि हमें हमें काम नहीं करने दिया गया। क्या वस्तुस्थिति है और क्या आप कहना चाहेंगे, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा हिंदुस्तान के लिए ही नहीं पूरी दुनिया के लिए एक सक्सेस स्टोरी हो सकता है। जैसा आप बता रहे थे थोड़ी देर पहले कि तीन लाख हेक्टेयर नए कृषि के लिए ज़मीन तैयार हुए और वहाँ पानी पहुँच रहा है।
देखिए, हकीकत ये है कि जो किसानों का आंदोलन है, ये किसान भाई क्यों आंदोलन कर रहे हैं? हम Madhya Pradesh के ही नहीं, एक, एक आध प्रदेश को छोड़ दो आप, तो बाकी सारे किसान इसी बात में चिंतित हैं कि हमारे भाई लोग आंदोलन कर क्यों रहे हैं। और हमको तो ये समझ में आ रहा है कि किसान इसमें कोई है नहीं, किसानों के नाम से आंदोलन हो रहा है। इनकी समस्या क्या है?
इसके पहले जो कृषि के कानून थे उसमें एक में भी परिवर्तन नहीं किया गया है। कोई किसी भी चीज में, किसी भी बात में, किसी भी आवश्यकता में कटौती नहीं की गई है। वो सारे कानून, वो सारे कायदे, वो सारे नियम जो पहले थे वो आज भी विद्यमान हैं। केवल इतना किया है कि और सुविधाएं बढ़ा दी है। आप अगर ये चाहो ये करो, ये चाहो ये करो, इसमें बवंडर मचाने की आवश्यकता नहीं है। कानून में कोई परिवर्तन नहीं है, कुछ जोड़ा गया है, संशोधन भी नहीं किया है, जोड़ा गया है। अगर आप मंडी में बेचना चाहो तो मंडी में बेचो, खुले में बेचना चाहो खुले में बेचो। अनावश्यक बवंडर मचाया जा रहा है, बरगलाया जा रहा है। किसानों का इसमें बिल्कुल हित नहीं है। आदरणीय modi साहब ने जो किसानों का हित किया है, modi सरकार ने खेती के बारे में, किसान के बारे में जो विचार किया है, अकल्पनीय है। पचासों साल से जो किसान भाई किसान संगठन आंदोलन कर रहे थे, स्वामीनाथन आयोग की जो रिपोर्ट थी, जो सिफारिशें थी, वो अभी तक कचरे के ढेर में पड़ी हुई थी। इस modi सरकार ने ही उनको निकाला है। उन्होंने ही किसानों को अपने पैर पर खड़े करने के लिए आयाम दिए हैं, उन्होंने ही पंख दिए हैं और किसान बेहद खुश है, किसान को कोई तकलीफ नहीं है। हमारे यहाँ Madhya Pradesh में तो कहीं कुछ है ही नहीं।
सर, पिछला इलेक्शन तो Madhya Pradesh में किसान के नाम पे लड़ा गया, वो सेंट्रल फोल्ड पे था। कमलनाथ जी कह रहे थे हम किसान के लिए बहुत काम कर रहे हैं, शिवराज जी कह रहे थे हमारा ट्रैक रिकॉर्ड देखो, आप कह रहे हैं कि किसानों के नाम पे आ, आ, कोई राजनीति होनी नहीं चाहिए और कोई आ, इसका जो अभी जो तीन काले कानून सो कॉल्ड जो congress और उसके सहयोगी दल कह रहे हैं, अपोजिशन वाले कह रहे हैं, आप कह रहे हैं उसका कुछ नहीं हुआ। यकीनन कुछ नहीं हुआ, क्योंकि वहाँ से बहुत बड़े नेता हैं कक्का जी, वो कई बार Madhya Pradesh गए वापस, लेकिन शायद कुछ दाल गली नहीं।
देखिए, कक्का जी क्या हैं ये हम जानते हैं और वो यहाँ आकर के बड़े नेता बन सकते हैं। Madhya Pradesh में उनकी अपनी कोई ज़मीन नहीं है। Madhya Pradesh में कक्का जी को कोई पहचानता भी नहीं है। वहाँ पहचानता था, पहचानते थे लोग किसी संगठन को और उस संगठन में किसी समय में वो पदाधिकारी थे। वहाँ जो स्थितियाँ परिस्थितियाँ बनी वो संगठन से बाहर हुए। आज Madhya Pradesh में कक्का जी का कहीं नाम नहीं है। रहा सवाल बाकी, आपने कहा कि Madhya Pradesh में किसानों के नाम से परिवर्तन हुआ, तो ये बिल्कुल सही बात है, किसानों के नाम से परिवर्तन हुआ। लेकिन congress जिस समय चुनाव मैदान में गई उस समय उसको अंदाज ही नहीं था, और इतने झूठ बोले, इतने झूठ बोले, इतने झूठे वादे किए कि किसान को लगा कि ऐसा स्वर्ग आ जाएगा।
ये तो राहुल जी भी कह रहे थे, कई अपनी सभाओं में उन्होंने कहा कि एक किसानों के लिए हम किसानों की पार्टी हैं, हम किसानों के लिए काम कर रहे हैं, और शायद उनको उतनी सीट भी मिली, आप शायद थोड़ा रह गए पीछे।
अरे उनको क्या सीट मिली, उन्होंने तो ये कहा था कि अगर 10 दिन में, अगर 10 दिन में किसानों का कर्जा, पूरा कर्जा किसानों का माफ नहीं हुआ तो 10 दिन में मैं सीएम बदल दूंगा। और कुछ नहीं हुआ। किसान बहुत धोखे में आ गया, झांसे में आ गया, छला गया। और वही वजह थी कि जगह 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 congress के नेताओं को लोग घेर रहे थे, किसान लोग ही घेर रहे थे। और उसी का परिणाम था कि congress में से ही लोग टूट करके उन्होंने त्यागपत्र दिए। उनका जमीर उनको अलाउ नहीं कर रहा था, क्या बोलें क्या नहीं बोलें, कैसे क्षेत्र में जाएं, मुंह नहीं दिखा पा रहे थे।
तो आपका कहने का मतलब है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जी का जो ग्रुप है वो आपके साथ आया या आपके विचारों से प्रभावित होके आया, क्योंकि वो किसान उनके पीछे भी अपनी मांगे रख रहे थे जब वो congress में थे?
देखिए, हमारे विचारों से प्रभावित होकर के तो आए ही, साथ ही जो congress के कर्म थे, congress की जो नीतियां थी, congress की जो वादा खिलाफी थी, congress जो जनता को धोखा दे रही थी, उस congress से चिढ़ करके, उसको तिलांजलि दे करके Madhya Pradesh के किसानों के भले के लिए, Madhya Pradesh की जनता के विकास के लिए सिंधिया जी भारतीय जनता पार्टी में आए हैं।
आदरणीय, चलिए अब एक व्यवहारिक बात करते हैं। जो Madhya Pradesh का एरिया था, यहाँ खेती बहुत ज़्यादा नहीं हो पाता था क्योंकि बंजर ज़मीनें थी, पानी का बहाव नहीं था खेती के लायक। जब से शिवराज जी आए मुख्यमंत्री, तो उनका एक चेक डैम बनाना, पानी के स्रोत का उत्सर्जन करना, और अब कल ही प्रधानमंत्री जी के सामने उनकी उपस्थिति में केन बेतवा का जो मिलना था या इनको ज्वाइन करना था, इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स, जो 20 साल से भी ज़्यादा समय से जब अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री जी, तब वो प्रोजेक्ट एक बार ऊपर चढ़ा था, फिर ठंडे बस्ते में हो गया। फाइनली कल एक बार सात हज़ार करोड़ और कई डिस्ट्रिक्ट Madhya Pradesh के भी और उत्तर प्रदेश के भी, ये सामंजस्य बन पाया कि दोनों मुख्यमंत्री कल फाइनली इस Sign the dotted sign in on the dotted lines to make it a formal. और ये अब कुछ समय में ये 200 किलोमीटर से भी ज़्यादा का नहर बनना और इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स, आप इसको कितना बड़ा कदम मानते हैं? एक वहाँ के लोगों के लिए, उन डिस्ट्रिक्ट के लोगों के लिए जो लाभान्वित होंगे, और दूसरा ये देश के आयाम में, क्योंकि ऐसे 30 से भी ज़्यादा प्रोजेक्ट हैं interlinking of river. Godavari Krishna की तो बात हम कई दशकों से सुनते आ रहे हैं, कितनी उसमें उलझने हैं। कल भी ये बात आई जब जल मंत्री ने कहा कि ये स्टेट का सब्जेक्ट है, दोनों स्टेट जब एक फॉर्मल पिच पे आएंगे, सामने आएंगे, तब जा कर के उनसे हम उनको और रास्ता दिखा पाएंगे, क्योंकि वो नहीं आ पा रहे हैं एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे। शिवराज जी और योगी आदित्यनाथ जी ने जो कल एक डिसीजन लिया, आप एज ए राजनीतिक और एज ए सोशल वर्कर आप उसको क्या मानते हैं? कितना बड़ा ये एक एक सब्जेक्ट है और कितना बड़ा इसका दूरगामी इसके रिपरकशंस है या इसके पॉजिटिविटी है?
देखिए, ये जो दिशा है, ये दिशा इस देश के लोगों की, किसानों की, गांव की, गरीब की, पूरे देश की दशा ही बदल देगी। आदरणीय अटल जी का सपना था नदियों से नदियों को जोड़ने का। हम देखते हैं बरसात होती है, पानी गिरता है एक क्षेत्र में, भयंकर बाढ़ आती है, तबाही हो जाती है। दूसरा क्षेत्र खाली पड़ा रहता है। अगर नदियों का लिंक एक दूसरी नदी से होगा तो हम उस पानी को डाइवर्ट कर देंगे। इसी के साथ साथ वहां पर बड़े बड़े वाटर टैंक ये बने और हमने बनाए हैं। हमने इस काम की शुरुआत बहुत पहले से कर दी है। आदरणीय modi साहब के नेतृत्व में ही आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने एक बहुत बड़ा डैम मोहनपुरा, जो पाँच हजार करोड़ का है, बनकर के तैयार है, हो गया, बन गया। आदरणीय प्रधानमंत्री जी के करकमलों से उसका लोकार्पण हुआ है। इसी प्रकार से एक कुंडालिया डैम है हमारे यहाँ, वो साढ़े चार हजार करोड़ का है, चार हजार छः सौ करोड़ का। एक रेसई है जो बाईस सौ करोड़ का है। एक पार्वती डैम है जो अट्ठारह सौ करोड़ का है। सुठालिया है सोलह सौ करोड़ का है, जिसको वो छोटा डैम कहते हैं। और छोटे डैम, नब्बे डैम और छोटे बड़े डैम हैं। ये सब मिला करके हम देखते हैं कि पुराने समय में जितने गांव हैं, हर गांव किसी न किसी तालाब के किनारे था, किसी न किसी नदी के किनारे था। आज उन तालाबों को हमने बर्बाद कर दिया, नदियां सुखा दी। अब आप विचार कीजिए, हमारे Madhya Pradesh में, ठीक है, पंजाब में, हरियाणा में, उत्तर प्रदेश में गंगा, यमुना, ये सब हिमालय से निकलने वाली नदियां आ जाएगी। हमारे यहाँ कौन सी हिमालय से निकलने वाली नदी है? उसमें पानी कहाँ से आएगा?
इसके लिए तो हमको सरफेस वाटर को एकत्रित करना ही पड़ेगा और सरफेस वाटर को एकत्रित करने के लिए बरसात की एक एक बूंद को सहेज करके रखने के लिए बड़े बड़े वाटर टैंक हमको बनाने पड़ेंगे, बड़े बड़े बांध रोक करके रखने पड़ेंगे, बना करके रखने पड़ेंगे, तब जाकर के पानी उसमें आएगा। और हमारे अपने क्षेत्र में ये व्यवस्था हम लोगों ने पिछले पाँच साल में खड़ी की है। हमारे यहाँ की स्थिति ऐसी है, मैं अपने क्षेत्र की बात करता हूँ, हमारे Madhya Pradesh में तो नर्मदा है, अब नर्मदा कौन से हिमालय से निकली है, और इसलिए उसके लिए तो हमको ऐसी व्यवस्थाएं, जल प्रबंधन हमें करना पड़ेगा कि हमारा सरफेस वाटर कैसे बढ़े। अंडरग्राउंड वाटर जो है, भूतल जल, ये कम कम और कम होते ही जा रहा है, पेड़ पौधे सूखते जा रहे हैं, और इसलिए खेत तालाब, छोटी छोटी डबरियाँ, खेत तालाब, उनके किनारे पेड़ पौधे, जंगल, ये लगाने पड़ेंगे। जब सरफेस वाटर इकट्ठा होगा, खेत तालाब में पानी रहेगा, नमी रहेगी, तो ज़मीन अपने आप उपजाऊ होगी, पेड़ पौधे रहेंगे। एक पेड़ पाँच हजार लीटर पानी अपनी जड़ों में संग्रहित करने की क्षमता रखता है, औसत एक पेड़ जो बरसात में उस पानी को वो संग्रहण करता है, सर्दी में सुसुप्तावस्था में रहता है और गर्मी में एक एक कण के रूप में उस जड़ों से वो डिस्चार्ज करता है, जिसकी वजह से हम देखते हैं, सुनते हैं, पहाड़ों में से झरने निकलते हैं। कहाँ से आए पहाड़ों में से झरने? जंगल, पेड़ों की वजह से। और इसलिए किसानों से भी हम आग्रह कर रहे हैं, हर खेत में खेत तालाब बनवा रहे हैं, मनरेगा के माध्यम से बनवा रहे हैं, और ये सरकार की योजना है, आदरणीय प्रधानमंत्री जी की योजना है, शिवराज सिंह जी उसको साकार कर रहे हैं Madhya Pradesh में। हमारे यहाँ, मैं अपने क्षेत्र की बात करता हूँ, हमारा अपना क्षेत्र Rajgarh क्षेत्र, पूरा पहाड़ी क्षेत्र, यानी आधे के लगभग जिला ऐसा है जिसमें, जिसको अपना घर कहते हैं, वहाँ लोग तीन से चार महीने रहते थे, बाकी समय घरों से बाहर रहते, दरवाजे लगाते नहीं, क्योंकि घरों में दरवाजे होते नहीं थे। और दरवाजे इसलिए नहीं होते थे कि ले जाने के लिए कोई चोरी करके ले जा तो ले क्या जाएगा। हमारे किसान, हमारे भाई लोग दर दर की ठोकरें खाते फिरते थे आठ महीने, कहीं विदिशा जा रहे हैं, भेलसा जा रहे हैं, पेट पालने के लिए जा रहे हैं, मवेशी लेकर के चराई करने के लिए जा रहे हैं। पलायन पलायन पलायन, चाहे पेट भरने का मजदूरी का पलायन हो, चाहे शिक्षा का पलायन हो, चाहे व्यापार व्यवसाय का पलायन हो, या हमारा बच्चा जब शिक्षा प्राप्त करके वहाँ से आ जाता है तो रोजगार के अवसर ढूँढने का पलायन हो। अंत में पलायन ही पलायन हमारे भाग्य में लिखा हुआ था। लोग कहते थे बैकवर्ड जिला है, और हकीकत में बैकवर्ड था। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने उसको आकांक्षी जिले में शामिल किया। आज स्थिति ये है कि हम हमारे Rajgarh जिले को उस जगह हम ले जाने में सक्षम सफल होने वाले हैं। Madhya Pradesh में विदिशा, जिसको भेलसा कहा जाता था, वहाँ सबसे ज़्यादा गेहूं पैदा होता था। आने वाले समय में हम विदिशा को टक्कर देने वाले हैं। और हरियाणा और पंजाब का जो गेहूं की बात करते हैं लोग, वहाँ इतनी सुविधाएं हैं। हम पंजाब से पिछली बार ही Madhya Pradesh गेहूं उपजाने के क्षेत्र में आगे निकल चुका है। अगर हमारा अपना गेहूं बम्बई जाए और पंजाब का गेहूं बम्बई जाए, पंजाब का गेहूं बोल्ड दाना एकदम चमकीला, हमारा सूखा हुआ दाना मटमेला सा दिखने वाला, जब वो बिकता है बाजार में तो पाँच सौ रुपये क्विंटल, सामान्य से सामान्य गेहूं का पाँच सौ रुपये क्विंटल का अंतर होता है। वो पाँच सौ रुपये क्विंटल जो महंगा बिकता है गेहूं, वो जो हमारा कमज़ोर गेहूं दिखता है, वो Madhya Pradesh का गेहूं पंजाब के गेहूं से पाँच सौ रुपये क्विंटल आज भी महंगा बिकता है।
लेकिन सर, आपके Madhya Pradesh से एफसीआई क्यों नहीं अनाज उठाती है? क्योंकि सारा अनाज तो हम एफसीआई का जितना टोटल बजट है एक साल में अनाज उठाने का, वो तो मोस्टली पंजाब और हरियाणा में हो रहा है। आप कह रहे हैं कि आपके यहाँ गेहूँ पंजाब से भी ज़्यादा हो रहा है, लेकिन यहाँ किसानों को उसका सही मुआवजा मिल पाए या धन मिल पाए, उससे आपको भी खुशी होगी और आपके किसानों को भी और खुशहाली वहाँ भी बढ़ेगी।
देखिए, Madhya Pradesh में जो गेहूं की खरीदी होती है, एक दाना भी हमारी सरकार एक एक दाना किसान से खरीदती है, एक एक दाना। है ना, आपको आश्चर्य होगा, मैं पिछले साल की बात करता हूं आपसे। हमने कहा ना, पिछले पिछले साल भी Madhya Pradesh में पंजाब से ज़्यादा गेहूं खरीदा गया है। कोरोना काल में पंजाब से ज़्यादा गेहूं खरीदा गया है, पंजाब से ज़्यादा उपज हमारे पैदा हुई है। और हमारे अपने Rajgarh में जो हमारा टारगेट था एक लाख अस्सी हज़ार का, वो एक लाख अस्सी हज़ार मीट्रिक टन के टारगेट के अगेंस्ट हमने चार लाख मीट्रिक टन अनाज खरीदा, गेहूं खरीदा, अनाज नहीं गेहूं खरीदा।
तो आपका कहने का मतलब है कि Madhya Pradesh के किसान बहुत खुशहाल हैं।
इसी वजह से Madhya Pradesh में कोई एजिटेशन नहीं हुआ। जो कुछ छुटपुट राज्य में जिनको आप कह रहे हैं कि ये किसान नहीं हैं, उन लोगों ने जो दिल्ली के इर्द गिर्द धरना दे रखा है, ये Madhya Pradesh से लोग नहीं इसमें ज़्यादा इन्वॉल्व हुए या इंस्पायर्ड हुए या उसमें शामिल नहीं हुए।
बिल्कुल हकीकत है। हमारे यहाँ इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट चल रहे हैं, इतनी बड़ी बड़ी योजनाएं चल रही है, मैं तो आपको भी आमंत्रित करता हूँ। हम Madhya Pradesh में और ख़ास करके Rajgarh क्षेत्र में ये जो मैंने चार पांच बांधों के नाम बताए हैं, इनके माध्यम से एक डैम में एक लाख पच्चीस हज़ार हेक्टेयर मोहनपुरा में, एक लाख बीस हज़ार कुंडालिया में, पैंसठ हज़ार एक में, पिचासी हज़ार एक में, साठ हज़ार एक में, यानी कुल मिलाकर के तीन लाख तीन लाख पिचासी हजार हेक्टेयर जमीन हम नई सिंचित करने जा रहे हैं, नई सिंचित करने जा रहे हैं, जहां जो सूखी पड़ी हुई थी, जिसको बंजर लोग जमीन कहते थे, जिसको लोग समझते थे कि हमारा अभिशाप है, आज वो वरदान हो गया। आदरणीय प्रधानमंत्री जी की प्रेरणा से, आदरणीय शिवराज सिंह जी के सहयोग से आज स्थिति ये है। और सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात कि जो देश के अन्य प्रदेशों में जिस अनाज में, जिस गेहूं में जहर है, वो हमें वरदान साबित हो रहा है, क्योंकि आज तक हमारी ज़मीन सूखी थी, उसमें कभी केमिकल्स गए ही नहीं, रासायनिक खाद, रासायनिक दवाई गई नहीं, क्योंकि पानी नहीं गया। पानी इसलिए नहीं गया कि पानी था ही नहीं। अब पहली बार पानी आ रहा है और इसलिए हमारी तो पूरी ज़मीन, पूरी उपज ये हंड्रेड परसेंट जैविक होने वाली है। उसको प्रमाणीकरण की आवश्यकता भी नहीं है, उसको जैविक बनाने की आवश्यकता भी नहीं है, वो ऑलरेडी ही जैविक पैदा होगा वहाँ पर, क्योंकि पहली बार पानी जाएगा। और इसलिए उसके लिए भी हम प्रयास कर रहे हैं कि किसान जैविक की ओर कैसे जागरूक रहें, रासायनिक खाद में ज़्यादा से ज़्यादा कैसे नहीं जाएं। और आपको आश्चर्य होगा कि ये जो इतने बड़े बड़े डैम हैं, इन बड़े बड़े डैमों में जो सवा सवा लाख, डेढ़ डेढ़ लाख हेक्टेयर एक एक बांध से जो ज़मीन सिंचित होने वाली है, उसमें एक इंच भी ओपन केनाल नहीं है, एक इंच भी ओपन केनाल नहीं है। सारी की सारी केनाल, सारी की सारी नहरें ये पाइपलाइन से है। किसान के खेत तक पाइप, पाइप की लाइन वहां तक जा रही है। और किसान रात को सिंचाई करने के लिए, दिन को सिंचाई करने के लिए जब भी वहां खड़ा रहेगा तो उसको हाथ लगाने की जरूरत नहीं है, बटन दबाने की जरूरत नहीं है। वो ऑनलाइन मोबाइल पर, मोबाइल पर टिक करेगा, मोबाइल से ऑन करेगा, मोबाइल से ऑफ करेगा, मोबाइल से जी प्रेशर चालू हो जाएगा, मोबाइल से प्रेशर बंद हो जाएगा उसके अपने खेत का। वहां जो वाल्व लगे हुए हैं उसके ऊपर भी नंबर डले हुए हैं, कोड नंबर डले हुए हैं। जैसे कोड नंबर दबाएगा उसके पांच हेक्टेयर में पानी चालू हो जाएगा। ये ऐसी ऐसी योजना है। और जो हम अभी पैंसठ हज़ार ज़मीन, पैंसठ हज़ार हेक्टेयर में हमने अभी डेमो करके उसकी शुरुआत कर दी है। ये तो दुर्भाग्य था Madhya Pradesh का, हम लोग झांसे में आ गए, हमारे किसान लोग बहकावे में आ गए, जो congress बीच में आ गई और सारी की सारी योजनाएं ऐसी की ऐसी पड़ी रही। फिर से जब से शिवराज जी आए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है, हमने फिर से प्रारंभ किया है। जगह जगह पाइपलाइन बिछ रही है, जगह जगह नहरें चालू हो रही है और एक डेढ़ साल के अंदर हम Rajgarh जिले को Madhya Pradesh के नहीं देश के नक्शे पर एक आदर्श जिले के रूप में, एक आकांक्षी जिले के रूप में, जो आकांक्षी जिले की जो संकल्पना आदरणीय प्रधानमंत्री जी की थी, उस संकल्पना को साकार करने में हम सबसे पहले अग्रसर होंगे।
आदरणीय, यदि ऐसा होता है तो आप तो ज़रूर बधाई के पात्र हैं, क्योंकि आप उस क्षेत्र को रिप्रेजेंट करते रहे। लेकिन ये भी बात सच है कि यदि पाइप्ड वाटर इरिगेशन में और एग्रीकल्चर में आता है तो 30 परसेंट, बीस से पच्चीस, तीस परसेंट तक का पानी जो भाप बनता था वो नहीं बनेगा, which means that कि उतना एरिया और इरिगेट हो पाएगा। एक और खुशी की बात यह है कि जब से प्रधानमंत्री जी ने हर घर नल का योजना लेके आए 2019 के दिसंबर में, उसके बाद से काफ़ी प्रोग्रेस किया है Madhya Pradesh ने, क्योंकि रूरल एरियाज़ में घरों में पानी नल पे आए, ये शायद अकल्पनीय थे और अब शायद वो उसके दिन भी आ रहे हैं। 75 साल जब हिंदुस्तान के होंगे आज़ादी के, उसके आसपास तक ये भी एक सब्जेक्ट पूरा होगा और ये एक बिहेवियर चेंज और नीचे के तबके तक जो लोग हैं उनकी भी एक बहुत दशकों से पुरानी आशा को फलीभूत हम देखते हुए देख पा रहे हैं एक दो साल में।
आदरणीय प्रधानमंत्री जी का जो सपना है, हर घर नल से जल, हमने अपने Madhya Pradesh में और अपने Rajgarh क्षेत्र में 2022 तक एक भी घर, अभी तो हम 2021 1300 गांव में, 1300 गांव में काम चालू है, चौदह सौ इक्यावन करोड़ की योजना, 1300 गांव में पाइपलाइन बिछ रहे हैं। और ये जो बड़े हमने डैम बनाए हैं, इस डैम में इरिगेशन का पानी अलग है, पेयजल को अलग से रिजर्व करके रखा है अलग-अलग सारे डैमों में, और इंडस्ट्री के लिए अलग रिजर्व करके रखा है। और इसलिए अभी 1300 के लगभग गांव में, 1340 गांव में अभी काम चल रहा है। शेष गांव की भी योजनाएं बन चुकी है। सारे प्रत्येक गांव में, प्रत्येक घर में शुद्ध पेयजल का नल से जल ये हम एक साल के अंदर अंदर दे देंगे। और आधे से ज़्यादा गांव में तो दे दिया है हमने, काम चालू हो गया है, काम चालू ही नहीं, पाइपलाइन चालू हो गई है।
आदरणीय, अब आगे बढ़ते हैं आत्मनिर्भर भारत की ओर। ये सब्जेक्ट प्रधानमंत्री जी के लिए दिल के बहुत करीब है, लेकिन आत्मनिर्भर भारत में ये भी है कि फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी हमें पहुंचना है।
ये आपके अपोजिशन कहते हैं ये सिर्फ सब्जेक्ट है, कहने की बातें हैं, नौकरी नहीं है, नौकरी चली गई, पकौड़े बनाओ, ये बहुत सारी बात आप भी सुनते हैं, आप तो सांसद हैं तो आप तो रोज़ इनसे अभ्यस्त होंगे होंगे इन शब्दों से। वस्तु स्थिति क्या है?
वस्तु स्थिति ये है, जैसा मैंने कहा, congress का तो काम जो है केवल झूठ बोलना है, विपक्ष के पास झूठ बोलने के सिवाय कोई काम है नहीं, और किसी भी संवैधानिक संस्था पर उनको विश्वास नहीं है। सेना पर congress को विश्वास नहीं, चुनाव आयोग पर congress को विश्वास नहीं, सुप्रीम कोर्ट पर congress को विश्वास नहीं, राष्ट्रपति जी पर congress को विश्वास नहीं, यानी congress को किसी के ऊपर भी विश्वास नहीं है। और वही वजह है कि आदरणीय राहुल जी की जो प्रेरणा, राहुल जी का जो मार्गदर्शन है, उस राहुल जी के मार्गदर्शन की वजह से congress की ये स्थिति बनी हुई है और congress उस दिशा में जा रही है। हम तो हमारी अपनी बात करते हैं, हम congress की बात नहीं करते हैं। और जिस तरह से सरकार ने, आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने आत्मनिर्भर भारत की संकल्पना को साकार करने के लिए जिस दिशा में वो चले हैं, लोग कहते हैं और लोग ही नहीं कहते हैं, सारी दुनिया कहती है भारतवर्ष की सबसे बड़ी अगर कोई कमजोरी है तो वहां की अपनी जनसंख्या है। लेकिन हमारे प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि भारतवर्ष की सबसे बड़ी अगर कोई ताकत है तो हमारी अपनी जनसंख्या है। हम उनको कौशल करेंगे, अलग से कौशल विकास विभाग बनाया, अलग से मंत्रालय बनाया, लोगों को शिक्षित कर रहे हैं, प्रशिक्षित कर रहे हैं। हर घर में, हर घर में हर व्यक्ति को कोई ना कोई हुनर याद होना चाहिए, छोटा से छोटा हुनर याद होना चाहिए। हमारे अपने क्षेत्र की बात करता हूं मैं फिर से, हमारे अपने Rajgarh में चौदह हजार स्व सहायता समूह की महिलाएं हैं। एक लाख चालीस हजार, एक लाख चालीस हजार बहनें उससे जुड़ी हुई हैं। अगर चार लाख, चार पर, चार संख्या भी एक परिवार में मानो तो साढ़े पाँच लाख, छः लाख के लगभग, साढ़े पाँच लाख के लगभग होती है संख्या। और इन सारे समूहों को ये कैसे आत्मनिर्भर बने, सुबह उठने से लेकर के रात को सोने तक जो आवश्यकताएं लगती है उन सारी आवश्यकताओं की आपूर्ति हम अपने साधन संसाधनों से कैसे कर सकें, इसके लिए हमने शुरुआत की है। एक अपना बाजार बनाया है, लोगों को तैयार किया है एनआरएलएम के माध्यम से, उनको प्रशिक्षण दे रहे हैं। और छोटे-छोटे, छोटे-छोटे काम, सुबह मंजन, बड़ी, पापड़, चाय, दूध, नैपकिन, साबुन, ये सारी चीज़ें उन समूह की महिलाओं के माध्यम से हम बना रहे हैं, उनका विक्रय भी कर रहे हैं। अपना सामान, अपना साबुन, अपनी अगरबत्ती, अपना मंजन, और वो कहाँ? अपनी दुकान। और अपनी दुकान को प्रमोट करने के लिए अपना बाजार, अपने लोग। ये भाव, चाहे सेव होगा, नमकीन होगा, मठरी होगा, सारा सारा सामान जो है, कपड़े होंगे, इतना नहाने के साबुन, इतने पारदर्शी साबुन, आप हम देखते रह जाएं, फिनाइल, गो फिनाइल, ये सारी चीज़ें हम वहाँ पर पैदा करवा रहे हैं। इसी के साथ साथ हमने जो वहाँ पर उपज होगी, जो फसल होगी, उसके लिए प्रसंस्करण के केंद्र वहाँ पर लगे। इसके लिए भी 1200 हेक्टर ज़मीन हमने इंडस्ट्री के लिए रिजर्व करवा दी है। 1200 हेक्टर, क्योंकि एक ज़माना था जब राष्ट्रीय राजमार्ग नहीं थे, एक ज़माना था कि रेलवे नहीं थी, एक ज़माना था कि पानी नहीं था, एक ज़माना था कि बिजली नहीं थी। आज रेलवे है, पानी है, बिजली है, राष्ट्रीय राज सड़कें हैं और भोपाल में कार्गो है। हम 8 से 10 घंटे में देश में कहीं भी जा सकते हैं, दुनिया में कहीं भी जा सकते हैं, एक दो देशों को छोड़ दिया जाए तो। इन सारी अधोसंरचनाओं को खड़ा करने के लिए सारी चीज़ें हम खड़ी कर रहे हैं। और आने वाले समय में हम, हमारा ये प्रयास है कि ना व्यक्ति मजदूरी के लिए बाहर जाए, ना व्यक्ति शिक्षा प्राप्त करने के लिए बाहर जाए, ना व्यक्ति इलाज करवाने के लिए बाहर जाए, ना व्यक्ति रोजगार प्राप्त करने के लिए बाहर जाए, ना व्यक्ति कारखाना खोलने के लिए बाहर जाए। सारी चीज़ें, सारी अधोसंरचनाएं हर दिशा में हमने अपने क्षेत्र में तैयार की है और उन सारी दिशाओं को आदरणीय प्रधानमंत्री जी के सपने को साकार करने के लिए, आत्मनिर्भर भारत के सपने को साकार करने के लिए नीचे से अंत्योदय, अंतिम आदमी, वहां से शुरुआत करके और इसको हम ऊपर पहुंचाने वाले हैं। देश को अगर मजबूत करना है तो गांव को मजबूत करना पड़ेगा, और गांव को मजबूत करना पड़ेगा, गांव को मजबूत करना है तो एक एक व्यक्ति को मजबूत करना पड़ेगा। जब व्यक्ति मजबूत होगा तो गांव मजबूत होगा, गांव मजबूत होगा तो प्रदेश मजबूत होगा, और प्रदेश मजबूत होगा तो देश सशक्त होगा। और इसलिए व्यक्ति कैसे मजबूत बने, इसके लिए हम लोग काम कर रहे हैं।
राहुल गांधी जी ये भी कहते हैं कि आरएसएस में जो पढ़ाई होती है वो जमात जो पाकिस्तान में तंजीमें हैं उनके जैसे पढ़ाई होती है। कितना आहत की बात है या राहुल गांधी जी ये समझ नहीं पा रहे हैं आरएसएस ने क्या काम किया, क्योंकि कोविड में पूरी दुनिया में ये कहा गया कि आरएसएस का जो काम है वो सराहनीय रहा।
देखिए, आरएसएस राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ एक राष्ट्रवादी संगठन है, एक देशभक्त संगठन है, और देशभक्तों को किसी सिरफिरे के प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं है।
तो आप क्या कहना चाह रहे हैं? राहुल गांधी जी ने कहा, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? जो उन्होंने ये कुछ आपने भी सुना होगा, एक दो हफ्ते पहले उन्होंने बहुत मुखरता से कहा था अपने ट्वीट में।
देखिए, उनकी नासमझी है, उनकी नासमझी के सिवा कुछ नहीं है। जैसे आदरणीय राहुल जी बोलने के लिए खड़े होते हैं तो लोग हंसना शुरू कर देते हैं। अब उनके बारे में क्या कहें, सारी दुनिया जानती है, सारा देश तो जानते ही जानता है, सारी दुनिया जानती है, और उनके अपने लोग भी जानते हैं, उनकी अपनी पार्टी के लोग भी दुखी हैं, और हम सब भी दुखी हैं कि congress की हालत इतनी खराब हो रही है। विपक्ष मजबूत चाहिए, ये हम लोग भी चाहते हैं।
लेकिन सर, आप तो अंदर अंदर खुश होते हैं कि राहुल गांधी जब तक हैं तब तक आपकी पार्टी को जीत पे जीत मिलते जाएगी।
देखिए, ये हर प्रकार के लोग रहते हैं, जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि, लेकिन हम राष्ट्रवादी लोग हैं और इस देश का भला कैसे हो, इस समाज का भला कैसे हो, इसके लिए हम काम करने के लिए आए हैं। और देश का भला, समाज का भला, इसके लिए एक सशक्त विपक्ष की भी आवश्यकता है। और इसलिए हमारा सोच ऐसा नहीं है कि विपक्ष समाप्त हो जाए, विपक्ष रहे, लेकिन अच्छा विपक्ष रहे।
congress मुक्त भारत।
congress मुक्त भारत तो अपने आप हो रहा है ना। congress की दिशा ही गलत है, congress के आचरण ही गलत है, congress का व्यवहार ही गलत है, congress की नीतियां ही गलत है, तो congress को समाप्त होना ही है। उसमें प्रधानमंत्री जी क्या करेंगे?
अगले महीने पांच राज्यों के चुनाव की वोटिंग भी होनी है। बंगाल में ममता बनर्जी से, तृणमूल से आपकी bjp की बहुत कांटे की टक्कर बताई जा रही है। क्या, कैसे आप आकलन कर रहे हैं बंगाल में bjp के लिए, पौंडीचेरी में, तमिलनाडु में, असम में, जो ये सारे केरल में क्या सिचुएशन है, आपका क्या आकलन है? आप आरएसएस के विचार से बहुत करीब से हैं, तो आपके बारे में ये जानना ज़रूरी है कि आप क्या सोच रहे हैं, क्या आकलन है, क्योंकि आरएसएस में भी बहुत चिंतन हो रही होगी, bjp में तो हो ही रही है।
देखिए, बंगाल या आसाम या जो जहां चुनाव हो रहे हैं पांडिचेरी, ये सारे प्रदेश इस देश से अलग नहीं है। और वहाँ के नागरिक भी ये देख रहे हैं कि चाहे उत्तर प्रदेश होगा, Madhya Pradesh होगा, हरियाणा होगा, कर्नाटक होगा, अन्य प्रदेशों की स्थितियाँ क्या है, वहाँ विकास कैसा है और बंगाल का विकास कैसा है, देश के अन्य प्रांतों में कानून व्यवस्था कैसी है, बंगाल की कानून व्यवस्था कैसी है, क्योंकि बंगाल भी भारत का हिस्सा है।
वो भी हमारा अविभाज्य अंग है। और इसलिए उन लोगों को भी लगता है और भारतीय जनता पार्टी को भी लगता है कि बंगाल के लोगों का भी भला होना चाहिए। और बंगाल के लोगों ने तय कर लिया है कि वो भारतीय जनता पार्टी के साथ चलने वाले हैं। आप देख रहे हैं कितना अन्याय हो रहा है, कितना कुचक्र वहाँ पर तृणमूल congress की सरकार, ममता जी की सरकार चला रही है, लेकिन वहाँ की जनता खुलकर के सामने आ रही है। आदरणीय modi जी के नेतृत्व में, भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में सब लोग खड़े हैं। निश्चित रूप से भारी बहुमत से पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने वाली है, बनने वाली है, बन करके रहेगी।
ये आप कैसे कॉन्फिडेंट हैं? क्योंकि जो तीन बार इलेक्शन के अनाउंसमेंट के बाद तीन बार तृणमूल congress इलेक्शन कमीशन पे अपनी कंप्लेन लेके जाती है, bjp का दल तीन बार इलेक्शन कमीशन के पास अपना कंप्लेन लेके जाती है। लोग अभी भी ये चिंतित, गवर्नर साहब ने भी ये चिंता जाहिर की है कि इलेक्शन के दौरान हो सकता है वोटिंग के दौरान आ, आ, कुछ षड्यंत्रकारी लोग या कुछ ऐसे अराजक तत्व होंगे। आप उससे कैसे उबर पाएंगे या आप उसको कैसे काउंटर कर पाएंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के साथ पश्चिम बंगाल की जनता खड़ी है और तृणमूल congress अपने गुंडों के माध्यम से, प्रशासन के माध्यम से उन जनता के ऊपर दबाव बना रही है। लेकिन जब जनता बिगड़ जाती है, जनता जब मन बना चुकती है, तो फिर जनता किसी से डरती नहीं है। और इसलिए जनता के ऊपर ज़्यादा अटैक नहीं हो, जनता को ज़्यादा क्रश नहीं किया जाए, इसलिए भारतीय जनता पार्टी जो है चुनाव आयोग से और राज्यपाल महोदय से आग्रह करने का उसका अपना एक काम है, सचेत करने का उसका अपना एक काम है, जो दिख रहा है हमको कि ये कहाँ कहाँ अत्याचार कर रहे हैं और कैसे कैसे लोगों के ऊपर अटैक कर रहे हैं। इसलिए बंगाल की जनता की जानमाल की सुरक्षा, बंगाल की जनता का विकास, बंगाल में शिक्षा, बंगाल में स्वास्थ्य, बंगाल की कृषि और बंगाल से गुंडा राज की समाप्ति और बंगाल की खुशहाली के लिए, बंगाल के विकास के लिए भारतीय जनता पार्टी कृत संकल्पित है और वो होकर के रहने वाला है, निश्चित होगा।
क्या आपको लगता है बंगाल में कट मनी कल्चर और भाईपो कल्चर से निजात पाएगी नई सरकार यदि bjp की आती है?
बिल्कुल कटमनी से निश्चित निजात पाएगी, भ्रष्टाचार से निश्चित निजात पाएगी, आतंकवाद से, भ्रष्टाचार से, गुंडा तत्वों से, इनसे निश्चित रूप से निजात पाएगी और अच्छी सरकार और बंगाल का विकास, बंगाल की जनता का भला ये भारतीय जनता पार्टी करेगी।
असम और केरल में क्या आपके प्रॉस्पेक्ट्स हैं? असम में क्या आपकी इनकम्बेंट गवर्नमेंट है, वहाँ अब भी सरकार भी है, आप आने वाली क्या आप सिचुएशन आप देखते हैं असम में?
लेफ्ट के साथ आप कैसे जूझ पाएंगे या आप उसको कैसे परास्त कर पाएंगे?
देखिए, आसाम में हमारी सरकार फिर से बनने वाली है, क्योंकि हमने काम करके दिखाया है, विकास किया है। आसाम की जनता और आसाम के लोगों ने भारतीय जनता पार्टी की सरकार को देखा है और इसलिए आसाम की जनता भारतीय जनता पार्टी की सरकार के साथ में है। आसाम का जो भला किया है, आसाम का जो विकास किया है, आसाम को जो मुख्य धारा में लेकर के आई है, वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार लेकर के आई है और इसलिए वहाँ पर निश्चित रूप से फिर से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने वाली है। रहा सवाल केरल का, तो केरल में कुछ स्थितियाँ प्रतिकूल हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी वहाँ पर भी अच्छा प्रदर्शन करेगी और एक दिन निश्चित रूप से केरल में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी।
केरल में तो ये कहा जाता है आदरणीय कि एक बार लेफ्ट की सरकार बनेगी, एक बार congress की सरकार बनेगी। जो bjp के लोग हैं या bjp से प्रभावित लोग हैं वो इसी उधेड़बुन में लग जाते हैं कि उनको लेफ्ट को वोट देना है या congress यूडीएफ को वोट देना है या एलडीएफ को वोट देना है। bjp अपने पांव नहीं जमा पा रही है, ये शायद अतिशयोक्ति नहीं होगा।
देखिए, मैंने कहा एक दिन निश्चित भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी। हो सकता है आज नहीं बने, कल बने, लेकिन हम अच्छा प्रदर्शन करेंगे। लोगों का अच्छा जन समर्थन हमको मिल रहा है और गुंडा राज, आतंक का राज, अराजकता का राज कोई भी पसंद नहीं करता। जैसे व्यक्ति को विकल्प मिलता है, व्यक्ति उसका चयन करता है और विकल्प के रूप में इस समय इन दोनों व्यवस्थाओं से भारतीय जनता पार्टी की व्यवस्था ही उत्तम है और इसलिए केरल की जनता ने भी मन बनाया है कि भारतीय जनता पार्टी को ही हमारे प्रदेश में आना चाहिए, लाना चाहिए। इसके लिए केरल की जनता भी, केरल के लोग भी प्रयास कर रहे हैं।
आपके राज्य के साथ सटा हुआ महाराष्ट्र का राज्य है, आप सांसद हैं, आप उस पर भी जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं कई दिनों से, कुछ इस पूरे हफ्ते में बहुत फास्ट डेवलपमेंट हो रही है। शरद पवार जी कुछ कहते हैं, एनसीपी के जो महामहिम हैं, हेड हैं, देवेंद्र फडणवीस जी ने उनको काउंटर किया, महाराष्ट्र की मुख्यमंत्री जी कुछ और बोलते हैं। क्या लग रहा है महाराष्ट्र में ये अगाड़ी जो है, तीन पार्टियों का जो अगाड़ी है, एनसीपी, congress और शिवसेना, क्या इनका भविष्य आप देख रहे हैं यदि आप मूल्यांकन कर पाए?
देखिए, जिस प्रकार से महाराष्ट्र विधानसभा के चुनाव हुए थे, जिन परिस्थितियों में चुनाव हुए थे, वो तो एनडीए के नेतृत्व में चुनाव हुए थे, सफलता मिली थी। लेकिन जिस तरह से ये गठजोड़ बना, ये सत्ता प्राप्ति का गठजोड़ बना था और सत्ता प्राप्ति का गठजोड़ क्यों बना, ये जनता को अब समझ में आ रहा है। हफ्ता चाहिए, महीने चाहिए, कलेक्शन चाहिए, पैसा चाहिए, तो जनता इसको देख रही है, जनता ने इसको समझ लिया है।
और आज महाराष्ट्र की क्या हालत है, किस दिशा में वो लोग जा रहे हैं, कौन क्या बोल रहा है, कौन क्या बोल रहा है, किसी को किसी के ऊपर भरोसा नहीं है। सब कलेक्शन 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 कलेक्शन। ये जो विपक्षी लोग हैं वहाँ पर, खास करके चाहे congress होगा चाहे एनसीपी होगी और शिवसेना तो एक घोर अवसरवादी, ये सारी स्थितियां जो बनी हैं ये केवल सत्ता के गठजोड़ के लिए बनी है। ये सब स्कैम वाले लोग हैं, स्कीम वाले नहीं हैं। ये इसके
महाराष्ट्र में तो कोरोना का जो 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 नंबर्स हैं वो एक बार फिर से सेकेंड वेव में भी बढ़ता दिख रहा है। पहले वेव में इतने सारे लोगों की मौत भी हुई और इतना हमेशा महाराष्ट्र कोरोना पे काबू नहीं पा पाए। कई डिस्ट्रिक्ट में, कई शहरों में कर्फ्यू भी लगाना पड़ रहा है इस वक्त भी।
महाराष्ट्र में मैंने कहा ये तीनों दल जो साथ में आए हैं वो सत्ता के स्वाद चखने के लिए आए हैं। जनता की भलाई उनके दिमाग में बिल्कुल नहीं है। जनता का क्या होगा, महाराष्ट्र का क्या होगा, इसकी चिंता इस सरकार को बिल्कुल नहीं है। उसको चिंता है तो केवल एक है, कलेक्शन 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 कलेक्शन।
आदरणीय, एक आखिरी सवाल मैं पूछना चाहता हूँ। ये उत्तर प्रदेश और Madhya Pradesh कुछ दशक पहले गरीब राज्यों में काउंट होते थे और एग्रेरियन ये दोनों राज्य रहे। आज उत्तर प्रदेश हिंदुस्तान की जीडीपी में एग्रे बहुत ज़्यादा एक सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन है और वो एक कंपटीशन है Madhya Pradesh के लिए भी, क्योंकि Madhya Pradesh और उत्तर प्रदेश का एक जैसा इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है, वन बड़े राज्य हैं, पॉपुलेशन है। आपको क्या लगता है ये एक हेल्दी कंपटीशन कहाँ ले जाएगी इन दोनों प्रदेशों को? क्या आप एक विचार के रूप में या एक आकलन के रूप में भविष्य में आप इनको देखते हैं? क्योंकि Uttar Pradesh is on the rise, Madhya Pradesh आपने कहा कि जब ये किस कृषि बहुल्य, जब ये पानी आ जाएगा तो बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट होगा। आत्मनिर्भर भारत में ये दोनों राज्य बड़े राज्य हैं, इनका कंट्रीब्यूशन फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा।
भारतीय जनता पार्टी का सोच और काम करने की दिशा, हमेशा हम लोग ये चाहते हैं कि हम अपनी जड़ों से कैसे जुड़े रहें। हर व्यक्ति को अपनी जड़ों से जोड़ करके रखना, और इसलिए जहां जैसी स्थिति परिस्थिति है, कहीं अगर पहाड़ी क्षेत्र है तो वहां वनों को कैसे डेवलप किया जाए, जहां कहीं मैदानी क्षेत्र है तो वहां पर कृषि को कैसे डेवलप किया जाए, इंडस्ट्री को कैसे डेवलप किया जाए, और चाहे Madhya Pradesh होगा चाहे उत्तर प्रदेश होगा, वहां प्रतिस्पर्धा है, लेकिन प्रतिस्पर्धा है विकास की, प्रतिस्पर्धा है सुचिता की। जैसा मैंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ही एकमात्र ऐसी सरकार है जो स्कीम देती है, योजना देती है। बाकी की जितनी सरकारें हैं वो सब स्कीम देती है, घोटाले देती है। और उसका प्रमाण मैं आपको बताऊं कि एक समय के प्रधानमंत्री ये कहते थे, उनका दर्द था कि हम एक रुपया भेजते हैं तो नीचे तक जाते जाते पंद्रह पैसे रह जाते हैं। लेकिन आज के प्रधानमंत्री, उनको भी वो दर्द था। और आज के प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी साहब एक रुपया भेजते हैं तो एक रुपया मिलता है, और एक हजार भेजते हैं तो नौ सौ निन्यानवे नहीं, पूरे एक हजार उसको मिलते हैं। और इसकी वजह है कि हमारे दिमाग में स्कीम है, हमारे नेताओं की नीति और उनकी नीयत ये देश के लिए समर्पित है। बाकी की जो पार्टियां हैं ये घोटाले कैसे हो जाएं, स्कैम कैसे हो जाएं, कहां से ठग लें, कहां से लूट लें, उनका भला हो, देश का कोई मतलब नहीं, समाज का कोई मतलब नहीं, क्षेत्र का कोई मतलब नहीं। ये पूरा पश्चिम का अंतर है। और इसलिए हम सकारात्मक दिशा में चलते हैं, सकारात्मक दिशा में चलते हैं, लोगों को अपनी जड़ों से जोड़ करके रखते हैं, ताकि जहां कृषि हो सकती है वहां कृषि हो, जहां इंडस्ट्री हो सकती है वहां इंडस्ट्री हो, जहां पशुपालन हो सकता है वहां पशुपालन हो, जहां पर खाद्यान्न हो सक हो सकता है वहां खाद्यान्न हो, जहां इंडस्ट्रियां हो सकती है वहां इंडस्ट्री, हर जगह जगह जहां अलग अलग जगह अलग अलग रुचियां हैं, अलग अलग प्रकृतियां हैं। और इसीलिए हमारी सरकार ने तय किया है एक जिला एक फसल। जहां की जलवायु जैसी है, जहां जैसी जलवायु है, जहां जैसी उपज पैदा होती है, वहां उसको जो है संरक्षण देना, उसको प्रश्रय देना, और प्रश्रय नहीं देना, उसका वहां पर प्रसंस्करण भी करना।